चलिए जानते हैं आज देश और दुनिया की सिलेक्टेड काम की और महत्वपूर्ण 25 बड़ी खबरों को सिर्फ 10 मिनट में। पर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दें और इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। कोलकाता से 24 परगना तक दफ्तरों में छिपे सैकड़ों बीजेपी वर्कर्स, आरोप टीएमसी नेता घर जला रहे, जान बची रहे इसलिए यहां रह रहे। जी हां दोस्तों, बीजेपी ऑफिस के हॉल में बैठकर पार्टी कार्यकर्ता खाना खा रहे हैं। एक ठेले पर बड़े बड़े बर्तनों में डेढ़ सौ से ज्यादा लोगों के लिए खाना आया। कार्यकर्ता यहीं गद्दे बिछाकर परिवार के साथ सोते भी हैं। उनका आरोप है कि चुनाव के नतीजे आने के बाद टीएमसी नेता उनके घर जला रहे हैं, इसलिए वे जान बचाने के लिए परिवार के साथ भागकर यहाँ आ गए। कार्यकर्ताओं का कहना है कि उन्होंने दस जून से कोलकाता बीजेपी ऑफिस में शरण ली हुई है। ये सभी साउथ और साउथ और नॉर्थ चौबीस परगना से आए हैं। साउथ चौबीस परगना से आए गोपाल मंडल बताते हैं कि टीएमसी नेताओं ने मुझ पर हमला किया। चलिए दोस्तों जान लेते हैं अगली खबर। अलका याग्निक को न्यूरो डिजीज, सुनाई देना हुआ बंद, सोशल मीडिया पर जानकारी दी, फैंस से बोली तेज म्यूजिक से दूर रहें। जी हां दोस्तों, वेटरन प्लेबैक सिंगर अलका याग्निक को रे, रेयर न्यूरो डिजीज हो गई है, जिसकी वजह से वो सुन नहीं पा रही है। सिंगर ने हाल ही में एक सोशल मीडिया पोस्ट के जरिए अपनी इस बीमारी का जिक्र किया। इसके साथ ही सिंगर ने बताया कि वो बीते काफी वक्त से इनएक्टिव क्यों है। अलका ने अपनी समस्या के बारे में जानकारी देते हुए फैंस और साथी कलाकारों को तेज यानी कि लाउड म्यूजिक से दूर रहने की सलाह दी है। दोस्तों आपको बता दें, सत्रह जून को अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पर एक पोस्ट शेयर करते हुए अलका ने लिखा, मेरे सभी फैंस, दोस्तों, फॉलोअर्स और शुभचिंतकों के लिए कुछ हफ्ते पहले मैं एक फ्लाइट से उतरी तो मुझे महसूस हुआ कि मुझे कुछ भी सुनाई नहीं दे रहा है। इस घटना के कई हफ्तों बाद थोड़ी हिम्मत जुटाकर अब मैं अपने दोस्तों और शुभचिंतकों को इस बारे में बता रही हूँ जो मुझे मुझसे लगातार पूछ रहे हैं कि मैं कहाँ गायब हूँ। चलिए दोस्तों जान लेते हैं अगली बड़ी खबर। ग्यारह दिन में मुंजा की कमाई इकसठ पॉइंट पच्चीस करोड़, वर्किंग डे पर किया पाँच पॉइंट पचास करोड़ का कलेक्शन, दूसरे हफ्ते कर सकती है अच्छा बिजनेस। जी हां दोस्तों, शर्वरी अभय और मोना सिंह स्टारर मुंजा लगातार बेहतरीन कलेक्शन कर रही है। अपने दूसरे सोमवार को फिल्म ने पांच करोड़ पचास लाख रुपए की कमाई की। इसके साथ ही ग्यारह दिनों में इस फिल्म का टोटल कलेक्शन इकसठ करोड़ पच्चीस लाख रुपए हो चुका है। फिल्म ने पहले हफ्ते में भी वर्किंग डेज में अच्छा बिजनेस किया था। अगर यह इसी तरह का प्रदर्शन करती रही तो जल्द ही फिल्म सौ करोड़ का आंकड़ा भी पार कर सकती है। चलिए दोस्तों जान लेते हैं अगली खबर। सलमान की जगह कोई नहीं ले सकता, बिग बॉस ओटीटी थ्री को होस्ट करने पर अनिल कपूर ने दिया हैरान करने वाला बयान। जी हां दोस्तों, बॉलीवुड के बेहतरीन actor Anil Kapoor Bigg Boss OTT के तीसरे सीजन को होस्ट करने के लिए तैयार हैं। अनिल कपूर इसके लिए काफी एक्साइटेड है। हालांकि इसी बीच उन्होंने बॉलीवुड एक्टर सलमान खान को लेकर बड़ा बयान दिया। दोस्तों आपको बता दें, बिग बॉस ओटीटी टू को सलमान खान ने होस्ट किया था। हालांकि अब अनिल कपूर ने सलमान खान को रिप्लेस करके उनकी जगह ले ली है, लेकिन अनिल कपूर का कहना है कि सलमान खान की जगह कोई नहीं ले सकता। चलिए दोस्तों जान लेते हैं अगली खबर।
भारत में पहला फ्लाइंग स्कूल ओपन करेगी एयर india. महाराष्ट्र के अमरावती में एयरलाइन हर साल 180 पायलटों को ट्रेनिंग देगी। जी हां दोस्तों, टाटा ग्रुप की एयरलाइन एयर india भारत में अपना पहला फ्लाइंग स्कूल ओपन करने जा रही है। इकोनॉमिक टाइम्स की रिपोर्ट के मुताबिक एयर india का यह फ्लाइंग स्कूल महाराष्ट्र के अमरावती में ओपन किया जाएगा। रिपोर्ट के अनुसार एयरलाइन पायलटों की अनुमानित कमी को दूर करने के लिए यह फ्लाइंग स्कूल ओपन कर रही है। इस फ्लाइंग अकेडमी की हर साल 180 पायलटों को ट्रेनिंग देने की कैपेसिटी होगी। दोस्तों, एयर india अकेडमी में बिना किसी फ्लाइंग एक्सपीरियंस वाले एस्पायरिंग पायलट्स को भी ट्रेनिंग दी जाएगी। सभी ट्रेनिंग स्टेजेस पूरी होने के बाद इन पायलट्स को एयर india के कॉकपिट में डायरेक्ट एंट्री मिल सकती है। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं अगली खबर। महाराष्ट्र में कार चला रही महिला खाई में गिरी, रील बनवा रही थी, रिवर्स करते वक्त पहाड़ से 300 फीट नीचे गिरकर मौत। जी हां दोस्तों, महाराष्ट्र में रील बनाने के चक्कर में एक महिला की 300 फीट नीचे खाई में गिरकर मौत हो गई। मामला औरंगाबाद जिले के सूली भंजन का है। महिला की पहचान तेईस साल की श्वेता दीपक सुरवासे के रूप में हुई है। खाई में गिरने के कुछ सेकंड पहले का वीडियो भी सामने आया है। श्वेता सोमवार की दोपहर करीब दो बजे अपने 25 साल के दोस्त सूरज संजाऊ मूले के साथ औरंगाबाद के सूली भंजन हिल गई थी। वह सूली भंजन में दत्त मंदिर के पास पहाड़ पर ड्राइविंग सीखते हुए रील बना रही थी। इसी दौरान गाड़ी रिवर्स करते समय यह हादसा हुआ। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं अगली खबर। कंचनजंगा रेल हादसा, खड़गे के मोदी सरकार से सात सवाल पूछा। ट्रेन एक्सीडेंट में चार साल में एक लाख लोगों की जान गई, जिम्मेदारी किसकी है? जी हां दोस्तों, कंचनजंगा ट्रेन हादसे के बाद अब राजनीति भी शुरू हो गई है। कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने एक्स पर मोदी सरकार से सात सवाल पूछे। खड़गे ने लिखा कि बालासोर हादसे के बाद भी एक किमी का सुरक्षा कवच क्यों नहीं जोड़ा गया। कांग्रेस अध्यक्ष ने यह भी लिखा कि एनसीआरबी की रिपोर्ट बताती है कि 2017 से 2021 यानी कि चार साल तक रेल हादसों में एक लाख लोगों की जान गई, इसकी जिम्मेदारी कौन लेगा? क्या सरकार ने रेल बजट का आम बजट में विलय किसी जवाबदेही से बचने के लिए किया था? चलिए दोस्तों, जान लेते हैं इसके बाद अगली खबर। मुंबई के 50 से ज्यादा अस्पतालों को बम से उड़ाने की मिली धमकी, कई बड़े हॉस्पिटल हैं शामिल। जी हां दोस्तों, मुंबई के कई अस्पतालों को बम से उड़ाने की धमकी मिली है। इन धमकियों के बाद मुंबई पुलिस अलर्ट पर आ गई है और सभी जगह जांच कर रही है। अभी तक इन अस्पतालों में कुछ भी संदिग्ध नहीं मिला है। दोस्तों आपको बता दें, मुंबई के 50 से ज्यादा अस्पतालों को बम से उड़ाने की धमकियां मिली, जिनमें जसलोक अस्पताल, रहेजा अस्पताल, सेवन हिल अस्पताल, कोहिनूर अस्पताल, के एम अस्पताल, जे जे अस्पताल, सेंट जॉर्ज अस्पताल और कई अन्य अस्पताल शामिल है। धमकी भरे धमकी भरे ईमेल को वीपीएन नेटवर्क का इस्तेमाल करके भेजा गया है। भेजने वाले की पहचान और धमकी का मकसद अभी पता नहीं चला है। वीपीएन नेटवर्क की वजह से आरोपी तक पहुंचना मुश्किल हो जाता है। दोस्तों, इससे पहले देश के इकतालीस हवाई अड्डों को मंगलवार को बम से उड़ाने की धमकी वाले ईमेल मिले थे, जिसके बाद सुरक्षा एजेंसियों द्वारा कई घंटों तक चलाए गए अभियान के बाद इनमें से प्रत्येक को अफवाह घोषित कर दिया गया। हिंदुजा फैमिली पर घरेलू स्टाफ से क्रूरता के आरोप, जबरन 18 घंटे काम कराया, पासपोर्ट जब्त किए, स्विस वकील बोला स्टाफ से ज्यादा कुत्तों पर खर्च किया। जी हां दोस्तों, भारतवंशी अरबपति हिंदुजा फैमिली पर घरेलू स्टाफ से क्रूरता से पेश आने के आरोप लगे हैं। ब्लूमबर्ग की रिपोर्ट के मुताबिक उन्होंने स्विट्जरलैंड में अपने विला पर घरेलू स्टाफ से बेहद कम कीमत पर 15 से 18 घंटे तक काम कराया। ब्लूमबर्ग की रिपोर्ट के मुताबिक स्विट्जरलैंड में सोमवार से इन पर मानव तस्करी का ट्रायल शुरू हो गया है। सरकार के वकील ने दोषियों को कम से कम एक साल की सजा की मांग की है। ब्लूमबर्ग ने एक अन्य सरकारी वकील ने कोर्ट में आरोप लगाया कि हिंदुजा अपने स्टाफ से अधिक अपने कुत्तों पर खर्च कर देते थे। रिपोर्ट में यह दावा किया गया है कि इस दौरान उन्होंने स्टाफ से पासपोर्ट तक जब्त कर लिए थे।